नमस्कार दोस्तों, हमारी एक और नई वीडियो में मैं आप लोगों का welcome करता हूं और उम्मीद करूंगा कि आप अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों, पिछले दो दिन पहले एक वीडियो आप लोगों ने देखी भी होगी कि स्मॉल कैप से मैंने अपने पूरे पोर्टफोलियो को Switch कर लिया है लार्ज कैप के अंदर दोस्तों। और ये वीडियो जब कोई देखता है हर कोई पैनिक हो जाता है, क्या मैं भी स्मॉल कैप से लार्ज कैप की तरफ चला जाऊं, क्योंकि हो सकता है स्मॉल कैप के अंदर आने वाले टाइम के अंदर नुकसान हो, लॉस हो। तो ये एक पैनिक सिचुएशन लोगों के अंदर आ चुकी है। ये वैसे तो ये वीडियो मैंने आप लोगों को कल सुबह तक देनी चाहिए थी दोस्तों, कल रक्षाबंधन था तो उसकी वजह से मैं आप लोगों को वीडियो नहीं दे पाया। दोस्तों देखिए, ज़्यादा तो नहीं बोलना चाहूँगा क्योंकि जो मुझे पता है, जो मैंने सीखा है इस मार्केट के अंदर, ना मैं ज़्यादा इतना जानता हूँ कि आप लोगों को मैं ज़्यादा गाइड करूँगा। पर एक बात आप लोगों को यहाँ पर सच्चाई से, ईमानदारी से बताऊँगा कि जो भी इस तरह की वीडियो डालते हैं वो अपने बेनिफिट के लिए डालते हैं दोस्तों। आप हो एक छोटे इन्वेस्टर, वो हैं बड़े इन्वेस्टर्स, साथ के साथ में उनका है एक यूट्यूब चैनल और यूट्यूब से ही उनकी 25, 30, 35 लाख रुपए तक की अर्निंग होगी पर मंथ की। जब आप अगर उनको देखकर अपने स्मॉल कैप को, जो आपने पैसा इन्वेस्टमेंट किया स्मॉल कैप के अंदर, अगर आप वहाँ से विड्रॉल करते हो और लार्ज कैप की तरफ चले जाते हो, हम पैनिक हो जाते हैं, जल्दबाजी कर लेते हैं और जल्दबाजी में जो लिया गया डिसीजन होता है वो सबसे खतरनाक होता है दोस्तों। देखिए, सबसे पहले तो आप मार्केट देखिए, अगर मार्केट नीचे जाएगी तो केवल लो स्मॉल कैप के अंदर ही नहीं होगा, लार्ज कैप के अंदर भी होगा। हाँ, ये मैं मानता हूँ कि स्मॉल कैप में थोड़ा सा लॉस ज़्यादा होगा, अगर वहाँ पर 10% हो, यहाँ पर हो सकता है 15%, 16%, 20% भी हो सकता है। पर प्रॉफिट जो होगा वो, जब प्रॉफिट होगा तो प्रॉफिट भी डबल ही होगा, ठीक है। तो ये बात हमेशा सोच समझ के चलिएगा दोस्तों। दूसरा, आप अगर ज़्यादा नॉलेज रखते हैं स्टॉक मार्केट की तो फिर आप म्यूचुअल फंड में पैसा मत लगाओ, आप डायरेक्ट स्टॉक्स बाई करो और वहाँ से अपना पैसा जल्दी डबल ट्रिपल जो भी आपने करना है वो करो। अगर आप म्यूचुअल फंड के अंदर आए हो, म्यूचुअल फंड में आपने अपनी इन्वेस्टमेंट शुरू की है, तो म्यूचुअल फंड के जो भी म्यूचुअल फंड में जिस भी स्कीम में आपने पैसा लगाया है ना, उसका जो मैनेजर है आप उस पर विश्वास रखिएगा दोस्तों, उसके ऊपर विश्वास रखिएगा। आप ऐरे गहरे नत्थु गहरे पे विश्वास मत करिएगा कि उस यूट्यूबर ने वीडियो डाल दी है वो अपना पूरा का पूरा पैसा लार्ज कैप की तरफ लेके जा रहा है। ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है उन इंसानों की जो इस तरह की वीडियो डालते हैं, लोग पैनिक हो जाते हैं दोस्तों। बड़ा हाहाकार मचा हुआ है, लोगों के अंदर डर है, जो छोटे इन्वेस्टर्स हैं जो यूट्यूब पे वीडियो देख देख कर लोग अपनी इन्वेस्टमेंट करना शुरू किए हैं। और मैं आपको कई वीडियोज़ के अंदर बोल चुका हूं दोस्तों, आप कभी भी किसी भी यूट्यूबर्स के अंदर के ऊपर इतना विश्वास मत करो, चाहे उसके अंदर मैं ही क्यों ना हो दोस्तों, ठीक है। तो प्लीज़ पैनिक ना हो, वो उसकी स्ट्रेटजी है, आप अपनी स्ट्रेटजी से चलिए।
आप एक छोटे इन्वेस्टर हो, वो एक बड़ा इन्वेस्ट इन्वेस्टर है, उसके 10 से 11 12 करोड़ तक की इन्वेस्टमेंट है म्यूचुअल फंड के अंदर, तो आप उसके बराबर नहीं हो, हम उसके बराबर नहीं हैं, ना उसका वो कर सकते हैं। अगर वहाँ पर थोड़ा सा उनको एग्जिट लोन होता भी है तो वो कवर कर लेगा यार, उसकी तो एक महीने की तनख्वाह बीस से पच्चीस तीस लाख रुपए यूट्यूब से है, तो आप उसके साथ नहीं चल सकते। आपने दो चार पाँच दस लाख रुपए इन्वेस्टमेंट किया होगा, आप वहाँ से लार्ज कैप की तरफ चले जाओ, वो कल वहाँ से क्या आपको बोलेगा कि मैं तो मिड कैप में जाऊंगा, मैं फ्लेक्सी कैप में जाऊंगा, आप उसके साथ थोड़ा चलोगे यार। आपका अप, अपना टारगेट है, आपकी अपनी प्लानिंग है, आपका अपना गोल है, आपने अपने को देखना है, ठीक है ना। तो प्लीज़ आप ज्ञान जरूर लो हर किसी से, सीखो, सीखना चाहिए भी, पर यह नहीं कि उसने वो किया तो मैं भी वहीं पर जाऊंगा, उसने वो काम किया तो मैं वो काम करूंगा, नहीं। काम करने से पहले सोचना है, क्योंकि आज आप वहां से स्मॉल से निकल के लार्ज कैप में चले जाओगे तो आपको एग्जिट लोड भी लगेगा, आपको ऐसा लगेगा कि नहीं ये तो मुझे तो बहुत ज़्यादा लॉस हुआ, प्रॉफिट तो हुआ ही नहीं, जो प्रिंसिपल था उसमें से भी लॉस हुआ। तो मेरा ये कहने का मतलब है, सीधी सी भाषा में सीखो सभी से, करो अपने मन की, ठीक है। प्लीज़ यार मेरी एक पर्सनली रिक्वेस्ट है, अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक शेयर जरूर करना है मेरी इस वीडियो को, कि जल्दबाजी में कभी भी डिसीजन मत लो, किसी भी यूट्यूबर्स के ऊपर भरोसा मत करो, एडवाइजर से सलाह लो, अपने ऊपर अपनी एनालिसिस करो, अपना रिसर्च करो, मार्केट को देखो। म्यूचुअल फंड में आए तो जो मैनेजर है, जिस फंड के अंदर आपने, जिस स्कीम के अंदर आपने पैसा लगाया है, उसके ऊपर भरोसा रखो। वो ऐसे नहीं बैठा यार, वो ऐसे नहीं बैठा, अगर वो लॉस करेगा तो उसको खुद को भी लॉस है। तो इसलिए म्यूचुअल फंड के अंदर अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए आए हो तो बिल्कुल भी, अगर मैं कल ये बोलता हूँ कि आप लार्ज कैप से निकलो स्मॉल कैप की तरफ चले जाओ, तो प्लीज़ अपना एनालिसिस करना है, अपने तरीके से सोचना है, क्योंकि आपका टारगेट है, ये आपका गोल है, आपने पूरा करना है, किस तरह करना है, कैसे करना है, ये आपके ऊपर है। थोड़ी थोड़ी इन्वेस्टमेंट करिए यार, हमने उसी इन्वेस्टमेंट को लेकर हम उधर से उधर, उधर से उधर, बंदर की तरफ उधर उधर कूदते रहेंगे तो फ़ायदा क्या होगा हमें। प्लीज़ बस यही बोलना चाहता था, जल्दबाजी मत करना, किसी को उसको देख के अपने ऊपर उसको इम्प्लीमेंट मत करो उस फार्मूले को। तो यही बस लास्ट में था। उम्मीद करूंगा कि आपको मेरी बातें अच्छी लगी लगी होंगी और आप इनको फॉलो भी जरूर करेंगे।